अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो हम आ, उन खुशकिस्मत स्टूडेंट्स के लिए बना रहे हैं जो रिटन क्लियर करके अब इंटरव्यू की preparation पे आ, जा रहे हैं। याद रखिएगा कि written exam clear करना actually that is not a matter of competition. Interview में अपने आप को अच्छे से पेश करना और अपने नॉलेज को अच्छे से रिप्रोड्यूस करना in front of the panel और वो पैनल की अप्रोच को अडॉप्ट करते हुए उनको जस्टिफाई करना, that is last you know that attempt of your success, जो आप सक्सेस गेन करना चाह रहे हैं उस उसके हवाले से। तो आपका जैसे हम सब जानते हैं कि आपका जो ये css की सिलेक्शन है ये दो हिस्सों पे मुश्तमिल है, एक आपके written exam पे है और एक आपके इंटरव्यू एग्ज़ाम पे है। तो इंटरव्यू एग्ज़ाम मेरे नज़दीक जो है वो ज़्यादा मुश्किल होता है as compare to the written exam, क्योंकि written exam में आप चीज़ों को ऑन करते हो, अंडरस्टैंडिंग लेते हो, राइटिंग स्किल में जाते हो और आपके पास ऑलमोस्ट हर पेपर में तीन घंटे होते हैं अपने नॉलेज को पेपर के ऊपर कन्वे करने में, एग्ज़ामिनर को जस्टिफाई, एग्ज़ामिनर को सेटिस्फाइड करने के लिए। और वो जो क्वेश्चन होते हैं वो उनके ऊपर आपको ऑलमोस्ट एवरेज अगर देखें तो 10 से 15 मिनट सोचने को भी मिल जाते हैं। लेकिन ओरल एग्ज़ाम के अंदर आपके साथ ऐसा नहीं होता। ओरल एग्ज़ाम के अंदर आपको एक से दो सेकंड में रिएक्शन देना होता है और वो रिएक्शन सम टाइम आप लोगों को नर्वस कर देता है, सम टाइम आपका कॉन्फिडेंस लूज़ कर जाता है, सम टाइम अपना टेम्परामेंट आपका लूज़ हो जाता है। तो that is very difficult as compare to the written. और उसके उससे भी हट के जो अगर हम बात करें तो हमें पता चलता है कि written exam में तो हमने जस्ट पास करना था, एग्रीगेट बनाना था, और यहाँ पे जब 364 कैंडिडेट हैं और उसमें से अगर आपने ऑलमोस्ट वन थर्ड ऑन करने हैं या टू हंड्रेड टेन या टू हंड्रेड फिफ्टीन कैंडिडेट सेलेक्ट होने हैं उनमें से, तो उस प्रोविंस के जिस प्रोविंस के कैंडिडेट ज़्यादा रिटन क्लियर कर चुके हैं उन प्रोविंस के कैंडिडेट के लिए प्रॉब्लम होता है कि वो अपने इंटरव्यू को किस तरह से कैश करें सो that वो बाकी लोगों को कम्पीट कर सकें। अब कंपटीशन का जो कंसर्न है वो इंटरव्यू में एक्चुअली होता है और ख़ुसूसन पंजाब के डोमिसाइल के जो डोमिसाइल रखने वाले स्टूडेंट्स हैं और अर्बन सिंध के जो लोग हैं और इवन समटाइम के पी के के स्टूडेंट्स के दरमियान भी कंपटीशन बढ़ जाता है।
तो यहाँ पे आप लोगों को मेहनत करने की ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे यहाँ कल्चर ये होता है कि हम जब रिटन का एग्ज़ाम आता है और हम डेफिनेटली 2.11 परसेंट या 2.17 या 2.7 परसेंट के रेशो से जब पास हो रहे होते हैं तो we are enough lucky, no doubt, but at that same time आप लोगों को ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है। हमारे यहाँ ज़्यादातर एटीट्यूड ये बन जाता है हमारे कैंडिडेट्स का कि वो अभी से अपने आप को सीएसपी समझने लगते हैं, जिसकी वजह से वो अपने इंटरव्यू की तरफ फोकस नहीं करते। अब हम अपने स्टूडेंट्स को हमेशा इस बात पे कहते हैं कि अब आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत हो गई है, क्योंकि अब आपने इंटरव्यू में जाके कम्पीट करना है और एलोकेशन का मैटर्स हैं। अगर आपके written exam में मार्क्स कम हैं किसी भी वजह से, किसी भी सब्जेक्ट की वजह से, तो वो मार्क्स अब आपको कैश करने होते हैं इंटरव्यू के अंदर। तो आपका इंटरव्यू जो है, आज की जो हम वीडियो है उसमें हम आपको बता रहे हैं कि आपकी इंटरव्यू की जो preparation है वो दो तरीके से हो सकती है, या आप कह सकते हैं कि आप अपनी preparation को दो तरीके से करते हैं। जो हमारे यहाँ अकेडमीज़ करवा रही हैं या इंडिविजुअल जो लोग होते हैं वो आपके इंटरव्यू preparation करवाते हैं। एक तो है एकेडमिक अप्रोच, जो आप लोग अपने एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से ओन करते हो, अपनी डिग्री से लेके आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के अंदर जितनी भी अप्रोच बन रही होती है आप उनके लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे होते हो, क्योंकि आपका पैनल जो है वो आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट या आपकी डिग्री के रिलेटेड जो एजुकेशन बैकग्राउंड जो आप होल्ड कर रहे हो उसके बारे में भी पूछता है। और दूसरा कंसर्न है पर्सनल डेवलपमेंट के हवाले से, क्या आया आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आप किस तरह से प्रेशर को बेयर करते हो, नर्वस के मैटर्स, आप नर्वसनेस के मैटर्स को किस तरह से हैंडल करते हो, इवन यहाँ तक कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ है। तो उस सेंस में डिफरेंट एटीट्यूड जो है वो अडॉप्ट किया जाता है पैनल की तरफ से। और अक्सर मैं अपने स्टूडेंट्स को ये कहता होता हूँ कि इंटरव्यू के अंदर मोस्ट प्रोबेबली आप लोग wrong side of the table पे बैठे होते हो। अब wrong side of the table का मतलब है कि वो कहीं से भी कुछ भी आपसे पूछ सकते हैं। और हमारे यहाँ एक कल्चर है कि जहाँ पे हम लोग इंगेज करते हैं कि जी टोकन क्वेश्चन हमसे पूछे गए, हम हमसे वो पूछा ही नहीं गया जो हम तैयार करके बैठे होते हैं। जब आप अपने इंटरव्यू पैनल को ये बताते हैं कि हम फ़लाँ पोर्शन या फ़लाँ सब्जेक्ट तैयार करके आए हैं, तो ये उनकी मर्ज़ी है कि वहाँ से वो पूछें या कहाँ से पूछें। तो लिहाजा ये ओपन डिबेट होती है, इस पे आपको हर लिहाज से मेंटली तैयार होकर जाना होता है, ये प्रूव करने के लिए कि you are the best one as compare to your competitors. तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपनी तैयारी या preparation उस लिहाज से करनी होती है। टोकन क्वेश्चंस मैं ऑलमोस्ट थ्री इयर्स से इंटरव्यू की preparation हम लोग करवा रहे हैं। तो हमेशा जो मुख्तलिफ़ इंस्टीट्यूट और एकेडमी से जब आप लोग तैयारी कर रहे होते हो तो वहाँ पर एक बड़ा आम सा जो है वो आप लोगों से पूछा जाएगा या आपको बताया जाएगा जी टोकन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं फलां का। टोकन क्वेश्चन होते क्या हैं आज तक मैं इस चीज़ को परसीव नहीं कर सका और अपने स्टूडेंट को भी कहता हूँ इनफैक्ट टोकन क्वेश्चन नहीं होते। आप लेट्स सपोज़ आपके पांच लोग पैनल में बैठे हैं तो वो आपको क्या कहेंगे, हाँ जी मिस्टर एंड मिस साहिबा हम आपसे अब यूएस हिस्ट्री की तरफ जाने वाले हैं, अब हम इस्लामियात की तरफ जाने वाले हैं। वो आपसे अब्रप्टली पूछेंगे सो दैट आपका रिएक्शन जान सकें कि आपको अगर आता है तो आप कितना अच्छे से रिफ्लेक्ट करते हो और कितने अच्छे से अपनी पर्सनैलिटी को रिप्रेजेंट करते हो। In fact there is a no one or token question, it is a you know the tradition traditional approach of the interview. तो उसमें आपने अपने आप को किस तरह से कूल, काम, पीसफुल और इवन कॉन्फिडेंट वे से आपने अपने आप को रिप्रेजेंट करना होता है। तो डेफिनेटली जब आपकी तैयारी अच्छी होती है और आप अपने आप को इंगेज करते हो तो आप कॉन्फिडेंट होते हो, और जब आपकी तैयारी अच्छी नहीं होती तो आपको पता है कि आपने कौन से सब्जेक्ट पढ़े हैं और कौन से आपने लेफ़्ट किए हैं, तो आपके माइंड में ऑटोमेटिकली चल रहा होता है अल्लाह ना करे यहाँ से पूछ जाएँ, यहाँ से ना पूछ लें, यहाँ से ना पूछ लें, तो उसके साथ साथ आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी जो है वो डाउन हो रहा होता है। फिर एक आध क्वेश्चन जब आपसे छूट जाता है तो फिर उसके बाद आप दोबारा कॉन्फिडेंस गेन करने में थोड़ा सा टाइम लेते हो। तो ये सारी प्रैक्टिस जो है वो आपकी पर्सनल अप्रोच से लेकर आपके नॉलेज तक जो है वो चलती है। जो एक अच्छा आपका मेंटोर होता है आपको इंटरव्यू प्रिपेयर करवाने वाला, वो सबसे ज़्यादा फोकस करता है आपके एजुकेशंस के ऊपर, आपके नॉलेज के ऊपर और जो करंट इवेंट्स हैं जो जो, जो एक्चुअली हमारा सी एस एस रिलेट कर रहा है जिन चीज़ों के बारे में, उनके बारे में आपको बताया जाता है। अच्छा, जब पर्सनल डेवलपमेंट के अंदर आता है तो वो तो सब लोग सावधान अच्छे से उनके पास जो सबसे बेस्ट ड्रेस होता है वो पहन के जाते हैं, अच्छे से तैयार होके जाते हैं, अपनी पर्सनालिटी को अच्छा सा हर कोई प्रेजेंट कर रहा होता है, तो वो तो एक कॉमन अप्रोच है। जो फ़र्क आप डाल सकते हैं दूसरे कैंडिडेट से वो है आपका नॉलेज, वो है आपका कॉन्फिडेंस, वो है आपकी अप्रोच, वो है आपका रिएक्शन, वो है आपकी रिफ्लेक्शन, वो है चीज़ों को जज करना, वो है चीज़ों को रिप्रोड्यूस करना, आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, आपके आर्ग्यूमेंट्स, आपके justification, these are the things जिनके ऊपर आपका इंटरव्यू खड़ा होता है। तो आ, हम इसके बाद एक आपको एक और वीडियो के ज़रिए हम आपको बताएंगे एक्चुअली आपका इंटरव्यू कितने टाइप्स का होता है और उस तरह से आपकी आपको preparation करनी चाहिए। हम आपको इंटरव्यू की preparation जो है वो बल्क की सूरत में नहीं करवाते। हमारे पास जो कैंडिडेट आते हैं हम उनको इंडिविजुअली डिस्कशंस में इन्वॉल्व करके उनकी अप्रोचेस को देखते हुए और अपनी ऑप्शंस को देखते हुए हम आप आपके साथ इंगेज हो रहे होते हैं। If uh, you are uh, going to handshake with us regarding uh, interview preparation, then most welcome. और हम आप लोगों को ज़्यादातर फोकस करेंगे आपके एजुकेशन के ऊपर, आपके नॉलेज के ऊपर और आपके उन कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर जो कि कॉमन एकेडमिक कल्चर आपको नहीं दे रहा होता और वो एक गो में आप लोगों को बस बोलना कैसे है जी, बैठना कैसे है, उठना कैसे है, ये तो सारी चीज़ें कॉमन हो गई हैं, ये तो सबको पता है। तो भाई डिफ्रेंशिएशन कहाँ आना है आपके इंटरव्यू में, वहाँ से बात करो। और अगर आप लोग जब रिज़ल्ट आता है तो आप अगर उनको देखें गौर से उस उनके डीएमसी में और उनके इंटरव्यू में, तो एक पूरी सीरीज़ चल रही होती है, वन हंड्रेड से लेकर वन हंड्रेड ट्वेंटी तक एक सीरीज़ चल रही है, एक वन हंड्रेड थर्टी से लेकर वन हंड्रेड सिक्सटी तक सीरीज़ चल रही होती है। एक्चुअली हो क्या रहा होता है, वो जो एकेडमिक कल्चर है उसमें से सब लोग गुजर रहे हैं और डेफिनेटली वो एक जैसा बिहेव कर रहे हैं और आप में से सबसे ज़्यादा मार्क्स वही ले ले रहा होता है जो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है। एक बात अपनी एजुकेशन के लिहाज से और अपनी लीडरशिप क्वालिटी की पर्सपेक्टिव से और अपनी पर्सनालिटी की रिफ्लेक्शन के हवाले से। अदरवाइज़ पैनल के पास फिर एक ऑप्शन बच जाता है, जो आपके रिटन के मार्क्स हैं उन्हीं को सामने रखते हुए आप लोगों को इंटरव्यू के अंदर मार्क्स दे दिए जाएं सो that वो एक सीक्वेंस बरकरार रहे, जिसने एलोकेट होना है वो हो जाएगा, जिसने एलोकेट नहीं होना वो नहीं होगा। तो ये एक ऑप्शन उनके पास रहता है। आगे बात है कि जो हम बात करते हैं कि आपका इंटरव्यू जो है वो टू वे से चल रहा होता है। अब आपकी मर्ज़ी है कि आप उसमें कौन सा वे अडॉप्ट करते हो। एक वे ये होता है कि आप इंटरव्यू पैनल को अपनी पिच पे खिलाते हो, जैसे क्रिकेट स्टेडियम में अगर आप होम ग्राउंड बना रहे हो तो अपनी पिच अपनी खिलाड़ियों की मर्ज़ी से बनाते हो। इसी तरह आपके इंटरव्यू के अंदर भी आप अपनी पिच खुद बनाते हो। अगर तो आप स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हो नॉलेज के हवाले से, आर्ग्यूमेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप स्ट्रॉन्ग हो तो आप पैनल को अपने पिच पे ले आते हो और फिर अच्छे से आप खेलते हो। और अगर आप प्रॉब्लमेटिक हो, नर्वस हो गया, आपका कॉन्फिडेंस लूज़ हो गया और आपको हमेशा ये प्रॉब्लम रहा अपनी पर्सनालिटी के रिलेटेड, तो डेफिनेटली पैनल की जो पिच है वो बड़ी हार्ड और रिजिड और बड़ी जो है वो टारगेट ओरिएंटेड होती है। तो डेफिनेटली वहाँ पे जनवरी के महीने में भी आप लोगों के पसीने निकल आते हैं। और उसके अलावा भी मैं ये कहता हूँ कि पैनल में बैठने वाले अगर पांच लोग हैं तो वो सारे रिटायर्ड बाबे होते हैं और उन पांच की एज जो है वो थ्री हंड्रेड ईयर्स होती है। और एक जो आप लोग होते हैं, आप पच्चीस साल या छब्बीस साल के एक यंग मैन हैं, तो लिहाजा पच्चीस और छब्बीस साल के जो मुकाबला है वो थ्री हंड्रेड ईयर्स से नहीं हो सकता। तो इसलिए आप अपने आप को ओवर स्मार्ट और स्मार्ट की बजाय अपने आप को नॉलेजेबल पर्सनालिटी में कन्वर्ट कीजिएगा और अच्छे से अपने इंटरव्यू की preparation करें सो that आप अपने आप को इस काबिल बना सकें कि आपकी एलोकेशन हो। बेस्ट ऑफ लक, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।